नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है Gurukul पब्लिकेशन की बुक है स्पर्श हिंदी पाठ्यपुस्तक। Class 8 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर 2 लेकर आपकी अध्यापिका आपके सामने प्रस्तुत हुई है। चैप्टर का नाम है सुभागी। मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा रचित एक कहानी है जिसकी easy explanation solve book exercise आपको इस वीडियो में मिलेगी। जैसा कि मैंने कहा कि सुभागी कहानी मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखी गई है, तो इसमें कहानीकार ने एक ऐसी युवती का चित्रण किया है जो अपने बूढ़े माता-पिता की जी जान से सेवा करती है, रात दिन मेहनत करके कर्जा भी चुकाती है, गांव में सभी से पूरा स्नेह भी पाती है, सहयोग भी पाती है। उसी युवती का नाम है सुभागी और सुभागी का मतलब होता है सुंदर भाग्य वाली। ओके, तो सुभागी के करेक्टर से हमें पता चलता है कि वो बहुत मेहनती थी। जब आप पाठ को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। वो उस जो सुभागी थी रात भर धान को कूटने का, पीसने का काम करती थी, चौका बर्तन करती थी, गोबर थापती थी, मतलब सेवा भावना उसमें कूट कूट के भरी हुई थी। जिससे हमें क्या सीखने को मिलता है कि माता पिता की सेवा हमें करनी चाहिए। ओके, तो गांव के एक मुखिया थे जिनका नाम है सज्जन सिंह, जो इस पाठ में आपको पता चलेगा जब आप पाठ पढ़ेंगे। बाद में सज्जन सिंह ने उन्हें बहू के रूप में अपनाने के लिए बोला था, तो उसने कहा कि मैं तो धन्य हो गई और मैं तो पागल हो गई हूँ इस चीज़ को सुनकर। और तुलसी महतो एक करेक्टर है इस कहानी में जिनका एक बेटा और एक बेटी है। बेटे का नाम है रामू, बेटी का नाम है सुभागी। तुलसी महतो जो है उन्होंने दोनों की शादी कर दी है। अचानक उनकी बेटी सुभागी जो है वो विधवा हो गई है। उसकी उम्र अभी छोटी थी और माता पिता के पास रहकर उनकी सेवा करने लगी। वो सारा दिन घर का काम करती थी, लेकिन जो उनका बेटा था रामू वो कुछ नहीं करता था, लेकिन अपनी बहन से जलता रहता था, ईर्ष्या करता रहता था। तो माँ बाप जो थे वो अलग हो गए थे अपने बेटे से। <clears throat> माँ बाप जो कभी पुराने ज़माने में क्या हुआ करता था कि लोग जो थे वो बेटी के पैदा होने पर दुख मनाना शुरू कर देते थे, है ना। लेकिन यहाँ पर ये लड़की को पाकर धन्य हो गए हैं और वो भी सुभागी जैसी सुशील लड़की। तो आइए इस पाठ को पढ़ते हैं और जानते हैं कि प्रेमचंद जी ने इस पाठ के जरिए हमें क्या समझाना चाहा है। ओके, और लोगों के यहाँ चाहे जो होता हो, तुलसी महतो अपनी लड़की सुभागी को लड़के रामू से जो भर भी कम प्यार ना करते थे। यानी कि लड़कों से कम प्यार लड़की को नहीं करता था। कौन? तुलसी महतो। किसका बाप है? सुभागी का। तो सुभागी के पिताजी का नाम है तुलसी महतो। बेटा था रामू। रामू जवान होकर भी काठ का उल्लू था। अब यहाँ पर बताया गया है रामू के बारे में कि रामू कैसा था। तो रामू जो था वो बताया गया कि रामू जो था वो काठ का उल्लू था, बिल्कुल मूर्ख इंसान था। सुभागी 11 साल की बालिका थी।
ग्यारह साल की बालिका होकर भी घर के काम में इतनी चतुर थी, तेज थी, खेतीबाड़ी के काम भी बड़े कुशल कुशलता से करती थी कि उसकी जो माँ थी लक्ष्मी, वो दिल में डरती रहती कि लड़की पर देवी देवताओं की आंख ना पड़ जाए, नजर ना लग जाए। वही सुभागी आई ग्यारह साल की उम्र में विधवा हो गई। तो आपको इस पैराग्राफ में क्या क्या पता चला? सुभागी के पिताजी का नाम है तुलसी महतो, माताजी का नाम है लक्ष्मी, भाई का नाम है रामू। ठीक है, लड़की जो है वो विधवा हो गई है ग्यारह साल की उम्र में, लेकिन लड़की मेहनती बहुत है। अब देखते हैं आगे क्या है। घर में कोहराम मचा हुआ था, मतलब बड़े परेशान है, दुख मना रही है। लक्ष्मी पछाड़े खाती थी, मतलब जो लड़की की माँ थी। तुलसी सिर पीटता था, उन्हें रोते देखकर सुभागी भी रोती थी। अब माँ बाप परेशान रहते थे, बार बार माँ से पूछती क्यों रोती हो अम्मा, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं ना जाऊंगी, तुम क्यों रोती हो। उसकी भोली बातें सुनकर माता का दिल और भी फटा जाता था, यानी कि वो और भी सहम जाती थी। वह सोचती थी ईश्वर तुम्हारी यही लीला है, जो खेल खेलते हो वह दूसरों को दुख देखकर, ऐसा तो पागल करते हैं, और अगर आदमी पागलपन करे तो तुम उसे पागलखाने भेज देते हो, मगर तुम पागलपन करते हो तो उसका कोई दंड नहीं है। यानी कि ईश्वर को जो लक्ष्मी थी सुभागी की माँ, वो क्या कर रही है, इस बात के लिए बोल रही है कि तुमने मेरी बेटी के साथ अच्छा नहीं किया। और सुभागी क्या सोच रही थी, उसके पास कोठरी भर रुपए होते तो वह उन्हें छिपा कर रख देती। एक दिन चुपके से बाजार चली जाती और अम्मा के लिए अच्छे अच्छे कपड़े लाती। अब लड़की के मन में अपने माता पिता के लिए थोड़ा सा प्रेम है, वो कहती अगर आज मेरे पास पैसे होते तो माँ के लिए अच्छे कपड़े ले आती, दादा मतलब अपने पिताजी के लिए कह रही है बाकी रुपए मांगने आते तो झट से निकाल कर मैं दे देती, अम्मा दादा कितने खुश हो जाते। लड़कियों को लगता ही है, क्योंकि अक्सर लड़कियों से माँ बाप जो है वो कुछ मांगते नहीं है, तो जब लड़कियां अपनी तरफ से कुछ करना चाहती हैं तो लड़कियों को बड़ा प्राउड फील होता है कि मैंने अपने माता पिता के लिए कुछ किया है। कुछ इस तरह ही सुभागी को फील हो रहा था। जब सुभागी जवान हुई तो लोग तुलसी महतो पर दबाव डालने लगे, उनके पिताजी पे दबाव डालने लगे कि भाई लड़की की शादी कर दो, कहीं घर बसा दो इसका, जवान लड़की का यूं फिरना ठीक नहीं है, जब हमारी बरादरी में इसकी कोई निंदा नहीं है तो क्यों सोच विचार करते हो। तुलसी ने कहा भाई मैं तो तैयार हूँ, लेकिन सुभागी भी माने तब ना, वो किसी तरह राजी ही नहीं होती। अब तुलसी महतो अपने दोस्तों के साथ जब बरादरी में बैठे तो बरादरी वाले कहते कि विधवा के लिए जब हमारे विधवा की दोबारा शादी कर दो, कोई निंदा नहीं है हमारे समाज में इसके लिए। तो वो बाप बोलता है कि सुभागी इस चीज़ के लिए माने तो मैं शादी के लिए तैयार हूँ। हरिहर ने सुभागी को समझाकर कहा, बेटी हम तेरे ही भले को कहते हैं, माँ बाप अब बूढ़े हो गए, उनका क्या भरोसा, तुम इस तरह कब तक बैठी रहोगी। सुभागी ने सिर झुकाकर कहा, चाचा मैं तुम्हारी बात समझ रही हूँ, लेकिन मेरा मन घर बसाने को नहीं कहता, मुझे आराम की चिंता नहीं है, मैं सब कुछ झेलने को तैयार हूँ, और जो काम तुम कहो वो मैं सिर आंखों के बल करूंगी, यानी कि मैं फटाफट तुम्हें करके दे दूंगी, कोई मैं तुमसे शिकायत नहीं करूंगी काम के लिए, घर बसाने को ना कहो। जब मेरा चाल कुचाल देखना, यानी कि जब तुम मेरा बुरा चाल चलन देखो तो मेरा सिर काट देना, अगर मैं सच्चे बाप की बेटी होंगी तो बात की पक्की होंगी, फिर लज्जा रखने वाले तो भगवान है, मेरी क्या हस्ती है कि मैं कुछ कहूँ।
अब लड़की सुभागी ने इतना कह दिया, मेरा चाल चलन अगर तुम कभी देखो ना कि बिगड़ गया है तो उसी वक्त मेरा सिर काट देना। रामू बोला, यानी कि उसका भाई बोला, तुम अगर सोचती हो कि भैया कमाएंगे और मैं बैठी मौज करूंगी तो इस भरोसे ना रहना जहां किसी ने जन्म भर का ठेका नहीं लिया। अब भाई अपनी बहन से इस तरह बात करेगा तो सोचो माँ बाप को कैसा लगेगा। रामू की दुल्हन, यानी कि रामू की जो बीवी है, रामू से दो उंगल ऊंची थी, यानी कि वो भी तो बिना बोले नहीं रहेगी। मटक कर बोली, हमने किसी का कर्ज थोड़े ही खाया है, जन्म भर बैठे भरा करे, यहाँ तो खाने को भी महीन चाहिए, अच्छा चाहिए, पहनने को भी अच्छा चाहिए, ये हमारे बूते की बात नहीं है, यानी कि हम इतना नहीं कर सकते। बच्चों, जिसने भी ये पीडीएफ भेजा है मेरे आईडी पर, प्लीज़ अगली बार से अगर थर्ड चैप्टर चाहिए तो थर्ड चैप्टर के लिए क्लियर पीडीएफ भेजा कीजिए, क्योंकि इस तरह का पेज में क्लैरिटी नहीं होती और मुझे अच्छा नहीं लगता है मैं इस तरह का पेज अपलोड करूं, क्योंकि सिर्फ आप ही देखने वाले नहीं हो, इसको देखने वाले और भी बच्चे होंगे। तो मैं चाहती हूँ कि पेज थोड़ा क्लियर हो। ओके, अगली बार जब भी भेजो तो क्लैरिटी से पेज की पे क्लिक करना, फिर भेजिएगा। ओके, रामू बोला, तुम अगर सोचती हो कि भैया कमाएंगे मैं बैठी मौज करूंगी, या भाई ने यह कह दिया कि तुम बैठे बैठे खाती रहो, तो ऐसे तो चलेगा नहीं। सुभागी ने गर्व से भरे हुए स्वर में कहा, भाभी मैंने तुम्हारा आसरा कभी नहीं किया, मैंने ये कभी नहीं सोचा कि तुम मेरा सहारा बनोगी, और भगवान ने चाहा तो कभी तुम्हारा आसरा करूं भी ना, तुम अपनी देखो, मेरी चिंता ना करो। ओके, यानी कि मैं तुम पे डिपेंडेंट कभी नहीं रहूंगी। सुभागी अंतिम पहर रात में उठकर कूटने पीसने में लग जाती, चौका बर्तन करती, बर्तन साफ करने में लग जाती, गोबर थापती, खेत में काम करने चली जाती, दोपहर को आकर जल्दी जल्दी खाना पकाकर सबको खिलाती, रात को कभी माँ के सिर में तेल डालती, कभी उसकी देह दबाती, यहाँ तक अपना बस चलता माँ बाप को कोई काम नहीं करने देती। इतनी सेवा करती थी सुभागी अपने माँ बाप की। हाँ, भाई को नहीं रोकती थी, सोचती ये तो जवान आदमी है, ये काम नहीं करेगा तो गृहस्थी कैसे चलेगी। अपने भाई को बिल्कुल नहीं वो पूछती थी। तो जो सुभागी थी, अगर उसकी करेक्टरिस्टिक्स आपसे पूछी जाए तो आप लिखेंगे कि माता पिता की सेवा करने वाली थी, आज्ञाकारिणी थी, परिश्रमी थी, क्योंकि माता पिता की सेवा के साथ घर का सारा काम भी तो संभाल रही थी, वो खेती का काम भी करती थी। रामू को, भाई को ये बड़ा बुरा लगता था। अम्मा और दादा को तिनका तक नहीं उठाने देती, मुझे पीसना चाहती है, यानी कि मुझसे काम करवाती है। एक दिन आपे से बाहर हो गया, बड़ा गुस्से में तमतमाता हुआ सुभागी से बोला, अगर उन लोगों का बड़ा मोह है, यानी कि अपने माता पिता के लिए बेटा कह रहा है कि अगर तुम्हें माँ बाप का इतना ही मोह है तो क्यों नहीं अलग लेकर रहती हो, तब सेवा करो तो मालूम हो कि सेवा कड़वी लगती है कि मीठी। दूसरों के बल पर वाहवाही लेना आसान है, बहादुर वह है जो अपने बल पे काम करे, यानी कि अपना घर अकेली चलाओ तो पता चले तुम्हें, घर मैं चला रहा हूँ और माँ बाप की सेवा तुम कर रही हो और ये बेटे को सहन नहीं हो रहा। सुभागी ने तो कुछ जवाब नहीं दिया, बात बढ़ जाने का भय था कि आगे बात बढ़ जाती, दोनों बहस करते, मगर तुलसी महतो से रहा नहीं गया, बाप से रहा नहीं गया, तमतमाते हुए बोले, जब तक मैं जीता हूँ तुम मुझसे कुछ नहीं कह सकते, मेरे पीछे जो चाहे करना। बेचारी का घर में रहना मुश्किल कर दिया।
रामू बोल पड़ा, आपको बेटी बहुत प्यारी है तो उसे गले बांध कर रखिए, मुझसे तो नहीं सहा जाता। तुलसी ने भी पलट कर कहा, यानी कि तुलसी मैं तो उसके बाप ने पलट के कहा, अच्छी बात अगर तुम्हारी ये मर्जी है तो यही होगा, मैं कल गांव के आदमियों को बुलाकर बंटवारा कर दूंगा, तुम चाहे छूट जाओ, सुभागी नहीं छूट सकती। तो बाप ने कह दिया बेटा छूट जाए मेरे से लेकिन बेटी नहीं छूटेगी। अब बेटी अगर छूट भी जाती तो सोचो वो क्या करती। अब लड़की भी ऐसी थी उसकी सेवा करने वाली, वो क्या करती, वो गांव के लोगों की सहायता करने लग जाती, क्योंकि परिश्रमी तो थी, वो रुकती नहीं, वो गांव के लोगों की मदद करने लग जाती क्योंकि स्वावलंबी थी वो, ठीक है। तो परिश्रम से मनुष्य अपने जीवन में उन्नति पाता है, ये बात उसके भाई को समझनी चाहिए थी, लेकिन उसके भाई ने नहीं समझी। रात को तुलसी लेटे तो पुरानी बात याद आई, जब रामू के जन्मोत्सव में उन्होंने रुपए कर्ज लेकर जलसा किया था। यानी कि जब बेटा पैदा हुआ था तो जन्म उत्सव के लिए उन्होंने क्या कर लिया था, जन्म उत्सव के लिए कर्जा ले लिया था और एक शानदार जलसा किया। सुभागी पैदा हुई तो घर में रुपए रहते हुए भी उन्होंने एक कौड़ी खर्च नहीं की क्योंकि बेटी पैदा हुई है। पुत्र को उन्होंने रत्न समझा था, पुत्री को पूर्व जन्म के पापों का दंड समझा था। लेकिन आए देखो वो रत्न कितना कठोर निकला और दंड कितना मंगलमय, यानी कि लड़की उनके लिए मंगलकारी निकली और लड़का निकला ऐसा कठोर स्वभाव का। दूसरे दिन महतो ने गांव के आदमियों को जमा करके कहा, पंचो अब रामू का और मेरा एक में निभा नहीं होता, यानी कि एक घर में अब हम नहीं रह सकते। मैं चाहता हूँ तुम लोग इंसाफ से जो कुछ मुझे दे दो, मैं लेकर वह लेकर अलग हो जाऊँ। रात दिन की किचकिच अच्छी नहीं है कि मैं रात दिन किचकिच करता रहूँ, ऐसी मेरी हालत भी नहीं है। गांव के मुख्तार जो मुखिया होते हैं, बाबू सज्जन सिंह, बड़े सज्जन पुरुष थे। उन्होंने रामू को बुलाकर पूछा, क्यों जी तुम अपने बाप से अलग रहना चाहते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती औरत के कहने से माँ बाप को अलग ही ये देते हो, राम राम। अब माँ बाप के लिए जो गाँव वाले हैं वो यही तो समझाएंगे। रामू ने ढिठाई के साथ कहा, जब एक में गुजर ना हो तो अलग हो जाना ही अच्छा है। सहसा सुभागी आकर बोली, दादा ये सब बाट बखेरा मेरे ही कारण तो है, क्यों नहीं मुझे ही अलग कर देते। तो सुभागी बोली कि ये सब लफड़ा जो है मेरे कारण पैदा हो रहा है, है ना, तो इससे अच्छा है कि आप लोग मुझे ही अलग रहने दे, मैं मेहनत मजदूरी करके अपना पेट पालूंगी, लेकिन आप माँ बाप जो हैं वो बेटे के साथ रहे, अपने से जो कुछ बन पड़ेगा तुम्हारी सेवा करती रहूंगी, पर रहूंगी अलग। तुलसी ने कहा, बेटी हम तुझे ना छोड़ेंगे, चाहे संसार छूट जाए, राम को रामू का तो मैं मुंह भी नहीं देखना चाहता, उसके साथ रहना तो दूर रहा। बंटवारा होते ही मैं तो लक्ष्मी को मानो पेंशन मिल गई। अब पेंशन किस वे में मिली? पहले तो दोनों सारा दिन सुभागी के मना करने पर भी कुछ ना कुछ करते रहते थे, पर अब उन्हें पूरा विश्राम था, पूरा आराम था माँ बाप को। पहले दोनों दूध घी को तरसते थे। सुभागी ने कुछ रुपए बचाकर एक भैंस ले ली। बूढ़े आदमियों की जान तो उनका भोजन है।
अच्छा भोजन ना मिले तो वो किस आधार पे रहे। महतो ने बहुत विरोध किया, कहने लगे घर का काम यूं ही क्या कम है जो तू जो नया झंझट पाल रही है। सुभागी उन्हें बहलाने के लिए कहती कि दादा दूध के बिना मुझे अच्छा खाना अच्छा नहीं लगता, यानी कि उसने अपने ऊपर ले ली ये बात कि दूध के बिना मैं रह नहीं सकती, जबकि माँ बाप को पता था सारा दूध हमारे पेट में डालती है, ये खुद पीती नहीं है। लक्ष्मी ने हंसकर कहा, माँ ने कहा बेटी तो झूठ कब से बोलने लगी, दूध हाथ से तो छूती नहीं, खाने की कौन कहे, सारा दूध हम लोगों के पेट में ठूस देती है। गांव में जहां देखो सबके मुंह से सुभागी की तारीफ, लड़की नहीं देवी है। सज्जन सिंह तो कहते ये उस जन्म की देवी है, मगर शायद महतो को ये सुख बहुत दिनों तक भोगना ना लिखा था, यानी कि उसके पिताजी बीमार होने लग पड़े। सात आठ दिन से महतो को जोर का ज्वर चढ़ा हुआ था, बुखार था, देह पर कपड़े का तार भी नहीं रहने देते, इतने मतलब बीमार थे वो। लक्ष्मी पास बैठी रो रही थी जो माँ थी। सुभागी पानी लिए खड़ी है लड़की उनकी। अभी एक क्षण पहले महतो ने पानी मांगा था, पर जब तक वह पानी लाए उनका जी डूब गया, हाथ पांव ठंडे हो गए। सुभागी उनकी ये दशा देखते ही रामू के घर गई और बोली, भैया चलकर देखो आए दादा ना जाने कैसे हुए जाते हैं, सात दिन से ज्वर ही नहीं उतरा। रामू ने चारपाई पे लेटे लेटे कहा, उनके बेटे ने तो क्या मैं हकीम हूँ कि देखने चलूं, यानी कि मैं क्या वेद वैद हूँ? जब तक अच्छे थे तब तक तो तुम उनके गले का हार बनी हुई थी, यानी कि तुम्हें ही वो पसंद करते थे, अब जब मरने लगे तो मुझे बुलाने आई हो। उसी वक्त रामू की दुल्हन अंदर से निकल आई। सुभागी से पूछा, दादा को क्या हुआ दीदी? दादा मतलब ससुर जी के लिए कह रही है। सुभागी ने फिर उससे कुछ ना कहा, सीधे सज्जन सिंह के पास गई। सज्जन सिंह ने जो ही महतो की हालत सुनी तुरंत सुभागी के साथ भगे भागे चले आए। यहाँ पहुंचे तो महतो की दशा और खराब हो चुकी थी। नाड़ी देखी तो बहुत धीमी थी, समझ गए जिंदगी के दिन पूरे हो गए, मौत का आतंक छाया हुआ था। सजल नेत्र होकर बोले, यानी कि आंखों में आंसू लेकर बोले वो, कैसे बोले आंसू भरी आंखों से, मैं मैं तो भाई कैसा जी है, मैं तो जैसे नींद से जाकर बोले, बहुत अच्छा है भैया, अब तो चलने की बेला है, टाइम आ गया, सुभागी के पिता अब तुम ही हो, उसे तुम ही को सौंपे जाता हूँ। सज्जन सिंह ने रोते हुए कहा, भैया मैं तो घबराओ मत, भगवान ने चाहा तो तुम अच्छे हो जाओगे। सुभागी को तो मैंने हमेशा अपनी बेटी समझा और जब तक जीऊंगा ऐसा ही समझता रहूंगा, तुम निश्चिंत रहो। मेरे रहते सुभागी या लक्ष्मी को कोई तिरछी आंख से न देख सकेगा, और कुछ इच्छा हो तो वो भी कह दो। यानी कि मेरे होते हुए सुभागी और तुम्हारी जो पत्नी है लक्ष्मी, उसे कोई भी बुरी नज़रों से नहीं देख पाएगा। मैं तो ने विनीत नेत्रों से देखकर कहा, कुछ नहीं कहूँगा भैया, भगवान तुम्हें सदा सुखी रखे। सज्जन सिंह बोले, रामू को बुलाकर लाता हूँ, उसकी जो भूल चूक हो माफ़ कर दो। मैं तो बोल पड़े, नहीं भैया, उस पापी का मुंह मैं देखना नहीं चाहता। यानी कि लास्ट टाइम भी पिताजी इतने उदास थे, दुखी थे कि अपने बेटे का मुंह नहीं देखना चाहते थे। इसके बाद गोदान की तैयारी होने लगी, यानी कि गाय के दान की। रामू को गांव भर ने समझाया, पर वह अंत्येष्टि करने को राजी ना हुआ, यानी कि जो अंतिम संस्कार था उस विधि को रामू तैयार नहीं हुआ। बेटा कहा, जिस पिता ने मरते समय मेरा मुंह देखना स्वीकार नहीं किया, वो ना मेरा पिता ना मैं उसका पुत्र हूँ। लक्ष्मी ने दाह क्रिया की। इसके बाद जब तेर तेरही का सामान आने लगा तो गांव वाले दांतों तले उंगली दबाते थे, यानी कि वो दांतों तले उंगली दबा लिया उन्होंने, हैरान हो गए। बर्तन, कपड़े, घी, शक्कर सभी सामान जमा हो गए। लक्ष्मी ने कहा, बेटी घर देखकर खर्च करो, अब कोई कमाने वाला नहीं बैठा है, आप ही कुआं खोदना है, आप ही पानी पीना है। सुभागी बोली, बाबूजी का काम तो धूमधाम से होगा अम्मा, चाहे घर रहे या जाए, बाबूजी फिर थोड़े आवेंगे। लक्ष्मी छुपी रही। तेरी के दिन आठ गांव के ब्राह्मणों को भोज हुआ, चारों तरफ वाहवाही मच गई। पिछले पहर का समय था, लोग भोजन करके चले गए थे। बाबू सज्जन सिंह ने सुभागी के पास आकर कहा, अब तुम भी आराम करो बेटी। सुभागी ने कहा, अभी थकी नहीं हूँ दादा, आपने जोड़ लिया, कुल कितने रुपए उठे? वह पूछकर क्या करोगी बेटी? कुछ नहीं, यूं ही पूछती थी। यानी कि सुभागी ने पूछा, इतना खर्चा हुआ, पैसे बता दो, क्योंकि उधार लिए उन्होंने। कोई तीन सौ रुपये उठे होंगे। सुभागी ने सब कुछ आते हुए कहा, मैं इन रुपयों की देनदार हूँ, तुमसे मैं मांग तो नहीं रहा ना, मैं तो मित्र और भाई थे, उनके साथ कुछ मेरा भी तो धर्म है। आपकी यही दया क्या कम है कि मेरे ऊपर इतना विश्वास किया, मुझे कौन तीन सौ रुपये देता। तुलसी महतो के जाने के बाद लक्ष्मी का दाना पानी उसी दिन से छूट गया, यानी कि उसकी माँ भी बीमार रहने लगी। सुभागी के आग्रह पर चौके में जाती मगर कोर कंठ के नीचे ना उतरता, लेकिन कुछ भी खा नहीं पाती वो। पचास वर्ष हुए, एक दिन भी ऐसा ना हुआ कि पति के बिना उसने खुद कभी खाना खाया हो। अब उस नियम को कैसे तोड़े? आखिर कमजोरी ने जल्दी उसे खाट पर डाल दिया, यानी कि इतनी कमजोर हो गई सुभागी अब क्या करे। सज्जन सिंह के रुपए चुकाने के लिए दिलो जान से काम करने की जरूरत थी। यहाँ अम्मा बीमार पड़ गई, अगर बाहर जाती तो अम्मा अकेली रहती, उनके पास बैठी तो बाहर का काम कौन करता। तो अम्मा की दशा देखकर सुभागी समझ गई इनका भी परवाना आ पहुंचा, टाइम आ गया, दादा को भी तो यही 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 दादा को भी तो यही ज्वर था। सज्जन सिंह दोनों वक्त आते, लक्ष्मी को देखते, सुभागी को समझाते और चले जाते, मगर लक्ष्मी की दशा दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी। यहाँ तक कि पंद्रहवें दिन वो भी संसार से सिधार की, यानी कि पिता के जाने के बाद पंद्रहवें दिन सुभागी की माँ की भी डेथ हो गई। अंतिम समय में रामू आया भी और माँ का पैर छूना चाहता था, पर लक्ष्मी ने उसे ऐसी झिड़की दी कि वो उसके समीप न जा सका। सुभागी को उसने आशीर्वाद दिया, तुम्हारी बेटी, तुम्हारी जैसी बेटी पाकर तर गई, मेरी इच्छा है कि मेरा क्रियाक्रम तुम ही करना। अब माँ भी इतनी दुखी हो चुकी थी बेटे से। माता के देहांत के बाद सुभागी के जीवन का केवल एक ही लक्ष्य रह गया था, सज्जन सिंह के रुपए चुकाना। तीन सौ रुपये पिता के क्रियाक्रम में लगे थे, दो सौ रुपये माँ के अम, अम्मा के काम में लगे, लगभग पाँच सौ रुपये का ऋण था और उसकी अकेली जान, मगर वो हिम्मत नहीं हारती थी। तीन साल तक सुभागी ने रात को रात और दिन को दिन ना समझा। दिन भर खेती बाड़ी का काम करने के बाद रात को चार चार पसेरी आटा पीस डालती। तीसवें दिन पंद्रह रुपये लेकर वह सज्जन सिंह के पास पहुंच जाती। इसमें कभी नागा ना पड़ता। मानो प्रकृति का अटल नियम था कि हर पंद्रह रुपये, हर थर्ड मतलब महीने के लास्ट दिन पंद्रह रुपये लेकर सज्जन सिंह के पास पहुंच जाती थी। जिस दिन आखिरी किस्त चुकाई उस दिन उसकी खुशी का ठिकाना नहीं था। आज उसके जीवन का कठोर व्रत पूरा हो गया। वो चलने लगी तो सज्जन सिंह ने कहा, बेटी तुमसे मेरी एक प्रार्थना कहो तो कहूँ, मगर वचन दो कि मानोगी।
सुभागी ने बड़े कृतज्ञ भाव से देखकर कहा, दादा आपकी बात ना मानूँगी तो किसकी मानूँगी? मेरा तो रोया रोया आपका गुलाम है। अगर तुम्हारे मन में ये भाव है तो मैं ना कहूँगा। मैंने अब तक तुमसे इसलिए नहीं कहा कि तुम अपने को मेरा देनदार समझ रही थी। अब रुपए चुक गए, मेरा तुम्हारे ऊपर कोई एहसान नहीं है, रत्ती भर भी नहीं है। बोलो कहूँ, आपकी जो आ गया हो इनकार ना करना, नहीं तो मैं फिर तुम्हें अपना मुंह ना दिखाऊंगा। क्या आ गया है? अब सुभागी से सज्जन सिंह क्या कहने जा रहे हैं ऐसा? मेरी इच्छा है तुम मेरी बहू बनकर मेरे घर को पवित्र करो। मैं जात पात का कायल हूँ, मगर तुमने मेरे सारे बंधन तोड़ दिए। बोलो मंजूर करती हो? दादा इतना सम्मान पाकर मैं पागल हो जाऊंगी। तुम्हारा सम्मान भगवान कर रहे हैं बेटी, तुम साक्षात भगवती का अवतार हो। मैं तो आपको आप अपना पिता समझती हूँ। भगवती मतलब देवी का अवतार हूँ मैं तो। अब, अब जो सुभागी या बोली, मैं तो आपको अपने पिता के समान समझती हूँ। आप जो कुछ करेंगे मेरे भले के लिए करोगे। आप में हुक, आपके हुक्म को कैसे इनकार कर सकती हूँ? सज्जन सिंह ने उसके माथे पर हाथ रखकर कहा, बेटी तुम्हारा सुहाग अमर हो, तुमने मेरी बात रख ली, मुझसा भाग्यशाली संसार में कौन होगा। तो ये थी सुभागी की कहानी। तो आपकी बुक में लिखा है आप रामू जैसे बनना चाहोगे या सुभागी जैसा। तो सुभागी कैसी थी, उसकी करेक्टरिस्टिक तो आपको पता चली गई है। परिश्रमी थी, मेहनती थी, अपने माँ बाप की खूब सेवा करती थी, है ना। आज्ञाकारिणी वो थी, गांव के मुखिया सज्जन सिंह की भी आज्ञा का पालन करती थी। वो सदा स्वावलंबी बनने की कोशिश करती थी। तो आप सबको भी अपनी लाइफ को अगर सुख में बनाना है तो आपको भी परिवार की इज्जत का पूरा ध्यान रखना होगा और जीवन में खूब मेहनत करके सफल बनना होगा, बड़े बूढ़ों की बातों को भी मानना होगा, ठीक है। तो सुभागी सुंदर भाग्य वाली मुंशी प्रेमचंद द्वारा रचित ये कहानी आपको कैसी लगी, लाइक का बटन दबा के मुझे बताइएगा ज़रूर। ओके, पहला क्वेश्चन है आपके सामने स्टूडेंट्स। क्वेश्चन आंसर आपको आगे मिल जाएंगे डिटेल में लिखे हुए। चलिए पहला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। सुभागी अपने माता पिता को रोते देखकर मन में क्या सोच रही थी? यही सोच रही थी ना कि आज उसके पास कोठरी भर रुपए होते तो छिपा कर रख लेती। सुभागी ने गर्व बड़े स्वर में अपनी भाभी से क्या कहा कि भाभी के भरोसे जिंदगी नहीं जिएगी। रामू ने जब तुलसी के बंटवारे की बात कही तो तुलसी को कौन सी बात याद हुई, याद आई? रामू के जन्म उत्सव की। सज्जन सिंह खुद को भाग्यशाली क्यों मान रहे थे? सुभागी जैसी कन्या को बहू बनाने के कारण। तुलसी ने गांव के लोगों को इकट्ठा कर, करके क्या कहा? तुलसी ने गांव के लोगों को इकट्ठा करके क्या कहा था कि रामू के साथ गुजारा नहीं चल रहा, मेरा बंटवारा करवा दो, ठीक है। और बंटवारा होने पे तुलसी और लक्ष्मी को मानो पेंशन मिल गई। ऐसा क्यों कहा? अपने माता पिता की भरपूर सेवा करने का अवसर मिल गया था उसे, और तुलसी की भी सेवा सब अच्छे से होने लगी थी। सज्जन सिंह ने तुलसी को किस तरह सांत्वना दी थी, हौसला कैसे दिया सज्जन सिंह ने? भरोसा दिया था कि सुभागी को अपनी बेटी जैसा ही मानकर उसकी देखभाल करेंगे। और तुलसी महतो के जाने के बाद क्या हो गया ऐसा? लक्ष्मी दुखी रहने लगी थी और बीमार पड़ गई वो, ठीक है। तो जो थर्ड के लास्ट वाले का आंसर है वो मैंने बोल दिया है, तुलसी महतो के जाने के बाद लक्ष्मी भी दुखी रहने लगी और वह बीमार पड़ गई, ठीक है। तो ये यहाँ पर आंसर दिया नहीं है इसलिए मैंने आपको बता दिया। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर फोर।
ये तुलसी के जाने के बाद लक्ष्मी की क्या दशा हुई, इसका आंसर मैंने बोल दिया कि लक्ष्मी दुखी रहने लगी और बीमार पड़ गई। इन पंक्तियों के आशय स्पष्ट करने हैं, आपको आगे आंसर दे दिया है। ईश्वर तुम्हारी यही लीला है जो खेल खेलते हो दूसरों को दुख देकर, तो इसका आशय आगे स्पष्ट कर दिया गया है और दूसरे का आशय भी आपको स्पष्ट कर दिया गया है। रामू के व्यवहार से दुखी होकर तुलसी ने अपने आप को क्यों कोसा, ठीक है। उसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है, सही कथन के सामने टिक लगाना, गलत के सामने गलत। तुलसी और लक्ष्मी को रोते देख सुभागी रो रही थी, यस। उसके बाद लोग तुलसी पर दबाव डालने लगे कि सुभागी का दोबारा ब्याह करा दे, यस। सुभागी ने कहा मुझे अपने आराम की चिंता नहीं है, सुभागी ने कहा था, यस। रामू की दुल्हन ने कहा हमने सुभागी को ठेका जन्म भर के लिए, हमने सुभागी का ठेका जन्म भर के लिए ले रखा है, रामू की दुल्हन ने कहा। सुभागी अंतिम पहर रात में कूटने पीसने में लग जाती, यस। बताइए कि ये वाक्य किसने किससे कहे और क्यों कहे। तो बेटी हम तेरे भले को कहते हैं, हरिहर ने सुभागी से कहा था, ठीक है, जब वो दोबारा विवाह की सलाह दे रहे थे। यहाँ किसी ने जन्म भर का ठेका नहीं लिया, रामू ने सुभागी से कहा था जन्म भर का ठेका नहीं लिया, ये रामू की दुल्हन ने नहीं कहा था, यहाँ पे क्रॉस हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। जन्म भर के लिए ले रखा ये क्रॉस है, ठीक है। और तुम यहाँ किसी, तुम अपनी देखो मेरी चिंता मत करो, सुभागी ने अपनी भाभी से कहा था जब प्रश्न का जवाब दे रही थी वो। उसके बाद बेचारी का घर में रहना मुश्किल कर दिया। तुलसी महतो ने ये बात रामू से तब कही थी जब रामू ने सुभागी को अलग रहने की बात की। तुम अपने माँ बाप से अलग रहना चाहते हो, सज्जन सिंह ने रामू से ये बात तब कही जब रामू और तुलसी महतो के बीच बंटवारे की बात चली थी। गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला क्वेश्चन है, सुभागी के माता पिता के क्रियाक्रम पर कितने रुपए खर्च हुए थे? तो लगभग पाँच सौ रुपये। ऋण चुकाने के लिए सुभागी ने क्या किया था? आटा पीसने का काम और उसे बेचकर ऋण चुकता किया। वो सज्जन सिंह के पास कब और क्यों जाती थी? हर तीसरे दिन जाती थी पंद्रह रुपए देने के लिए। सज्जन सिंह का कर्ज उतारना सुभागी अपनी जिम्मेदारी क्यों समझती थी? क्योंकि वो कर्ज अपनी जिम्मेदारी निभाने के लिए था। ये प्रश्नों के उत्तर आपको यहाँ पे दे दिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स का भी और सेवन का भी। उसके बाद question number eight, question number eight में समास पूछे गए हैं आपसे। अगर समास को डिटेल में समझना हो तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगी। दो पहर, दो पहरों का समूह या समाहार, और काउंटिंग वाला है इसलिए यहाँ पर द्विगु समास है, ठीक है। पूर्व जन्म है, जन्म से पहले का, यानी कि अव्ययी भाव समास है। पागल खाना है, पागल का खाना तत्पुरुष समास है। चौका बर्तन है, चौका और बर्तन द्वंद्व समास है, योजक चिन्ह लगा हुआ है उसे हटा के और लग जाता है द्वंद्व में। गोदान है, गाय का दान तत्पुरुष समास है। दाना पानी है, दाना और पानी द्वंद्व समास है, ठीक है। विपरीत लिंग बताना है, लड़की का लड़का, चाचा का चाची, फिर पिता, बहन, दुल्हा और दामाद, ठीक है। विलोम शब्द कृतज्ञ का कृतघ्न, दुख का सुख, कठोर का कोमल और उसके बाद आपका दुर्बलता यानी कि सबलता। क्वेश्चन नंबर इलेवन में मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्य बनाने हैं, तो आगे आपको मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्य बनाकर दे दिए गए हैं। गले का हार बनना, खुशी का ठिकाना ना रहना, बहुत खुश होना, हाथ पाँव ठंडे होना, घबरा जाना और पेट पालना, गुजारा करना। यहाँ पर आपका सुभागी चैप्टर हुआ फिनिश। अगर चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा। ये आंसर आपको दे दिए गए हैं क्वेश्चन नंबर एट से क्वेश्चन नंबर इलेवन तक। दोस्तों के साथ वीडियो शेयर ज़रूर करना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब का बटन दबा लीजिए और बेल आइकन हिट कर लो ताकि चैप्टर थ्री की नोटिफिकेशन जल्दी ही आपके सामने हो। Okay students, good bye.